Hello my dear students, welcome to BL online classes. Students, हम बात कर रहे हैं क्लास इलेवेंथ के लिए। हम बात कर रहे हैं क्लास इलेवेंथ के लिए इंग्लिश की जो आपकी बुक है Snapshots, उसकी जो इलेवेंथ क्लास की इंग्लिश की बुक है Snapshots, उसका जो आठवां लेसन है जिसका नाम क्या है, The Tale of Melon City. Melon किसको बोल रहे हैं यहाँ पर? खरबूजे को। तो मतलब कहानी, टेल क्या है? कहानी, जो खरबूजे का शहर है, सिटी है खरबूजे की, उस, उसकी कहानी। ध्यान रहे ये आठवां लेसन है और इस बुक में छठा और सातवां लेसन है जो वो क्या है, काट दिए गए हैं। सिलेबस जब कम हुआ उसको काट दिया गया, तो अब ये आठवां इसका अंतिम लेसन हम पढ़ रहे हैं। तो इसे स्टार्ट करते हैं। इसमें मैं थोड़ा सा बता दूं कि ये कहानी किसके बारे में। पहले हम ये थोड़ा सा पढ़ लें इसके बारे में कि ये क्या लिखा हुआ है यहाँ पे। The following poem is taken from Mappings which was published in 1981। मतलब ये जो पोइम है मैपिंग्स से ली गई है। जैसे अपने पोइम्स का संग्रह बोल देते हैं या फिर अपने कलेक्शन होता है उसके अंदर बहुत सारी पोइम्स, पोइम्स होती है, या फिर मतलब लंबा कोई भी रचना होती है लंबी, तो वहाँ से एक टुकड़ा लेते हैं पोइम का। तो ये पोइम कहाँ से ली गई है? मैपिंग से, जो कि 1981 में पब्लिश हुई। And is included in the collected poems by Vikram Seth. Collected poems by Vikram Seth नाम से पोइम जो कलेक्शन आया पोइम्स का, और उसके अंदर इसको शामिल किया गया है। The king in this poem is just and placid. Does he carry his notion of justice a bit too far? कि मतलब राजा क्या है इसमें न्याय देने वाला, और न्याय भी अपने सभी से अलग तरीके से देता है। वो क्या वो अपने न्याय देने के सही तरीके से बहुत दूर है? यही देखना है उसमें कि क्या तरीका है उसका न्याय देने का। ये एक फ़नी सी स्टोरी है, स्टोरी नहीं है, ये एक पोइम है, फ़नी सी पोइम है। इसको हम रीड करते हैं। आफ्टर इड्रिस शाह, मतलब ये बोला गया इड्रिस शाह के बाद की बात है ये। In the city which I sing, मतलब जिसको मैं गा रहा हूँ, गा रहा हूँ मतलब जिसकी मैं पोइम बता रहा हूँ, उस सिटी में, उस शहर में। There was a just and placid king, वहाँ पे मतलब एक मूर्ख टाइप का ही राजा था जो बस एक न्याय देना समझता था कि मैं न्याय ही देना है मैंने, चाहे कुछ भी हो उसका result. The king proclaimed an arch should be constructed that triumphally. Arch, arch क्या होता है देखिए, राजा ने क्या बोला, कंस्ट्रक्ट करना है, बनाना है। कंस्ट्रक्ट का अर्थ होता है निर्माण करना। क्या करना है? निर्माण। और किसका निर्माण करना है? आर्च का। आर्च होता है एक इस प्रकार से संरचना होती है जैसे नीचे से तो ऐसे दीवार होती है, ऊपर से ऐसे तिरछा सा गेट होता है उसका, ये इस टाइप से होता है गेट सा बना हुआ है ऐसे, ये संरचना होती है। और यहाँ से ये बीच में गेट है, यहाँ से लोग निकलते हैं। और यहाँ पे अगर लोगों को कोई मैसेज देना होता है, जैसे पुराने समय में राजा ने लोगों को कोई मैसेज देना होता था, तो इसी प्रकार की मतलब एक संरचनाएँ हर शहर के या उनकी राजधानी में बनाई जाती थी। मतलब इस प्रकार का एक गेट होता था, ऊपर से शंकुआकार और बीच में ऐसे गेट होता था ये वाला। और यहाँ पे ऊपर जो भी राजा का मैसेज होता वो लिखा जाता, यहाँ से लोग गुजरते थे और जो भी मैसेज होता यहाँ से वो पढ़ के जाते थे। तो ये होता था आर्च, इसको इंग्लिश में बोलते हैं आर्च। तो क्या हुआ कि राजा कहता है एक आर्च बनाना है। Would span the major thoroughfare, मतलब थ्रोफेयर मतलब वहाँ से निकलने वाला मुख्य दरवाज़ा वही होना चाहिए। टू एडिफाई स्पेक्टेटर्स, स्पेक्टेटर्स क्या होता है, जो दर्शक होते हैं, दर्शक है या निकलने वाले वहाँ से लोग हैं, वो भी क्या है, कोई भी सूचना आएगी तो वहाँ से उनको जानी चाहिए, उनके लिए लाइनें लिखी जाए, उनके ऊपर कोई भी सूचित करने के लिए। द वर्कमैन वेंट मतलब काम करने वाले आदमी गए, एंड बिल्ट द थिंग, उन्होंने क्या उस चीज़ का निर्माण कर दिया। और यह राजा जो इस प्रकार के राजा होते थे ना, पुराने समय के राजा होते थे, उनको वही होता था कि मेरा जो मकसद है, मैंने जो ऑर्डर दे दिया बस वो पूरा होना चाहिए। वो ये नहीं सोचते थे कि रिज़ल्ट इसका क्या निकलेगा, या मैं क्या मैं सही कर रहा हूँ, क्या मैं गलत कर रहा हूँ, सोचते नहीं थे, बस अपने मन की करते थे। वो ये भी अपने मन की कर रहा है, एक आर्च बनेगा तो बनेगा। अब क्या है, वर्क वर्कमैन है जो मिस्त्री हैं, मजदूर हैं, गए और उन्होंने आर्च बना दिया। आर्च बना दिया तो अब जो राजा है, राजा क्या हो गए, पूरे खुश हो गए। राजा क्या हो गए, खुश हो गए। ओके, तो फिर देखें हम, since they did so since he was the king, जब मतलब वो राजा था तभी से वो ऐसे ही कर रहा था काम, ऐसे ही काम करता था हमेशा। The king rode down the thoroughfare to edify spectators there, और राजा क्या वहाँ से उतरा और थ्रोफेयर में गया, मतलब मैं लोगों को वहाँ से कुछ सूचित करता हूँ, निर्देश दूंगा लोगों को। तो ये देखो उसने ये बनाया हुआ है, यहाँ पे खड़ा हुआ है लोगों को निर्देश देने के लिए राजा। Under the arch he lost his crown. अब देखो वैसे तो ये किसको बात कर रहे हैं, क्राउन को, तो क्राउन यहाँ पे मुकुट की बात हो रही है। ओके, वैसे तो क्राउन प्रिंस वर्ड बोला जाता है, राजकुमार को बोला जाता है, लेकिन यहाँ पे क्या है, राजा का जो मुकुट है, मुकुट, इसको कह रहे हैं क्राउन। और जैसे मतलब राजा उसमें एंटर हुआ तो राजा के सिर से क्या लेके ये उतर के मतलब क्या गिर गया, क्राउन, मतलब गिर गया मुकुट। तो कारण क्या था मुकुट गिरने का, क्योंकि आर्च क्या था, बहुत ही नीचा लो बनाया गया था, डाउन था। तो जैसे अपने कोई छोटा गेट होता है कमरे का, हम उसमें एंटर होते हैं तो हमारा सिर भिड़ जाता है। तो वही बात हुई, राजा उसके अंदर एंटर होने लगा, राजा का सिर भिड़ गया उसमें और सिर के ऊपर जो था उसका क्राउन था वो नीचे गिर गया। फिर क्राउन नीचे गिरा तो राजा के चेहरे पे क्या दिखी? फ्राउन। मतलब क्राउन के जाते ही चेहरे पे आ गई फ्राउन। और अब जो राजा क्या था, खुश दिख रहा था पहले, जो राजा पहले पूरा खुश दिख रहा था, अब उस राजा का जो चेहरा है गुस्से से मतलब पूरा लाल पीला हो चुका है चेहरा। अब पहले तो चेहरा इस प्रकार खुश था पहले की तरह, अब वो राजा इस प्रकार पूरे गुस्से में आ चुका है। फिर देखें next. Appeared upon his placid face. The king said, राजा बोला, this is a disgrace. Disgrace क्या है? अपमान करना। कहते ये तो अपमान हो गया। The chief of builders will be hanged. Hanged मतलब लटका देना। तो वो क्या कहते हैं कि जो बिल्डर्स का चीफ है उसको क्या करेंगे, बिल्डर्स के चीफ को उसको फांसी दे देंगे हम, उसको क्या करेंगे, फांसी देंगे। तो फिर वो कहते हैं हंग कर देंगे उसको, हैंग मतलब लटका देंगे। The rope and and gallows were arranged. अब देखो रोप, रोप क्या होती है? रस्सी। रोप होती है रस्सी। फिर गैलोज, गैलोज होता है जो फांसी का फंदा होता है। तो अब देखो गैलो कहते हैं फांसी के फंदे को, और रस्सी को और उस फांसी के फंदे को अरेंज किया गया, लेके आया गया। The chief of builders were led out, मतलब जो बिल्डर्स का चीफ था, मुखिया था, मिस्त्री, वो लेके आया गया। ही पास द किंग, वो राजा के पास गया। ही गेव ए शाउट, वो चिल्लाया, O king it was the workman's fault. मतलब क्या फॉल्ट है, कहते हैं मेरी कमी नहीं है, मेरा फॉल्ट नहीं है, वर्कमैन है जो मजदूर थे काम करने वाले, उनकी गलती है ये। O said the king and called a halt. और मतलब इसी प्रकार से वो कहता है कि मेरी गलती नहीं है, कृपया मुझे क्षमा कीजिए। To the proceedings being just a placid now, he said I must have all the workman hanged instead. और वो क्या कहता है, इंस्टीड मतलब इसके बजाय जितने भी वर्कमैन हैं, सारे आदमी हैं, उनको लटका दिया जाए, उनको फांसी दे दी जाए। The workman looked surprise and said, और वर्कमैन क्या सरप्राइज हो गए, आश्चर्यचकित हो गए और बोले, O king do you not, you do not realise, आप तो समझते नहीं हो राजा, ऐसी बात नहीं है। The bricks were made of wrong size. अब क्या है कि अपने जो भी ईंट होती है, मतलब एक से साइज़ की होती है सारी, तो वो कह रहा है कोई ईंट तो गल इस प्रकार से टेढ़ी थी, कोई ईंट कैसी थी, तो कहता है ईंट सही साइज़ की नहीं थी, ईंट क्या थी, रॉन्ग साइज़ थी। तो इसी कारण जब ईंट सही नहीं थी तो हम स्ट्रक्चर सही नहीं दे पाए उसको। Summon the masons said the king. राजा क्या कहता है कि मैसन्स को, मिस्त्रियों को बुलाओ। The mason stood there quivering, मतलब क्वेवरिंग मतलब वहाँ पर कांपते हुए डरते हुए मैसन मिस्त्री आके खड़े हो गए। It was the architect they said. फिर वो कहते हैं कि गलती हमारी नहीं है, आर्किटेक्ट की है। आर्किटेक्ट मतलब जो भी इसका शिल्पकार है, निर्माण करने वाला है, उसकी जो डिज़ाइन देने वाला डिज़ाइनर है, इंजीनियर, उसकी गलती है। The architect was summoned. फिर आर्किटेक्ट को समन, समन होता है ना बुलाना, तो आर्किटेक्ट को समन्ड किया गया, मतलब बुलाया गया। Well architect said his majesty, राजा कहता है अच्छा आर्किटेक्ट, I do order that you shall be hanged और कहता है, मैं ये ऑर्डर देता हूँ कि अब आपको फांसी दी जाएगी। सेड द आर्किटेक्ट आर्किटेक्ट कहता है O king you have forgotten one small thing कि वो राजा, आप तो एक छोटी सी चीज़ को फॉरगॉटन करके भूल गए। You made certain amendments to plan when I showed when I showed them to you कि जब मैंने आपको ये डिज़ाइन शो किया, आपने उसमें अमेंडमेंट किया। अमेंडमेंट क्या होता है? अमेंडमेंट होता है संशोधन। मतलब संशोधित करना किसी चीज़ को, कुछ चेंज करना है। कि आपने बहुत सारे संशोधन कर दिए थे, क्योंकि अपने भी देखते हैं ना, जब डिज़ाइन वगैरह घर का किसी चीज़ का बनाते हैं तो जो डिज़ाइनर देता है तो अपने उसमें अपनी मर्ज़ी से कुछ संशोधन कर लेते हैं कि नहीं, इस चीज़ की ज़रूरत नहीं, हम ऐसा कर लेते हैं। तो आपने तो बहुत सारे संशोधन कर दिए थे उसमें। The king heard this राजा ने सुना। The king saw red राजा लाल हो गया पूरा मतलब गुस्से में भर गया। In fact he nearly lost his head और उसने अपना दिमाग है मतलब उसकी बुद्धि खो दी गुस्से में। Being just but being just and placid kid he said there is a tricky thing मतलब ये कहता है, ये तो मतलब बहुत ही चालाकी वाली बात है अभी। I need some counsel मतलब मेरे को कुछ काउंसलिंग करने की, सलाह करने की ज़रूरत है। Bring to me the wisest man wisest man in this country इस कंट्री के अंदर, इस देश के अंदर जो भी सबसे बुद्धिमान आदमी है, उसको लेके आओ मेरे पास, मैं उसके साथ कुछ काउंसल करूँगा, सलाह करूँगा। The wisest man man was found and brought और वाइजेस्ट मैन को ढूंढा गया, लेके आया गया। Now carry to the royal court मतलब अब उसको क्या है, रॉयल कोर्ट, शाही कोर्ट में पेश किया गया। He could not walk and could not see अब वो बुद्धिमान आदमी काफ़ी ज़्यादा उम्र का था, ना तो वो चल सकता था, ना कुछ वो देख सकता था। सो ओल्ड, बहुत ज़्यादा ओल्ड था। And therefore wise was he मतलब लेकिन वाइज बहुत था वो। But in a quavering voice he said कांपती हुई आवाज़ में वो बोलता है the culprit must be punished मतलब जो सजा का पात्र है उसको तो अवश्य सजा देनी चाहिए। Truly the ark it was that banged the crown off and it must be hanged फिर कहता है कि मतलब आपका जो क्राउन है, आपका जो मुकुट है, वो किसके कारण नीचे गिरा है? जो सिर का ताज है आपका, क्राउन किसको ताज को बोल रहे हैं, आपका सिर का ताज है, वो किसके कारण नीचे गिरा है? किसके कारण गिरा है? उस आर्क के कारण मतलब उस आर्क के कारण नीचे गिरा है जो ताज है। तो आप क्या करो, उस आर्क को ही फांसी पे टांगो, लटकाओ उसको। To the scaffold the ark was led when suddenly council said मतलब उसने राजा ने क्या फैसला किया, अब आर्क को ही फांसी दी जाएगी। तो तब एक काउंसलर बोलता है how can we hang so shamefully मतलब हम इतना शर्म से रहित होके इसको कैसे टांग सकते हैं? That touch your head your majesty कि जिसने आपके सिर को छुआ है, उसको इतना बेशर्मी से आप कैसे फांसी दे सकते हो? ट्रू म्यूज द किंग राजा कहता है, सच्ची बात है, चुप हो जाता है राजा। बट नाउ द क्राउड लेकिन अब जो भीड़ है वहाँ पे रेस्टलेस वॉज़ मटरिंग अलाउड मतलब वो ज़ोर ज़ोर से बड़बड़ा कुछ आपस में बोल रही थी।
The king perceived their mood and trembled and said to all who were assembled. मतलब सभी को राजा लेके आता है वहाँ से और कांप रहा होता है और फिर सभी से कहता है, क्या कहता है जिस जिसको बुलाया, असेंबल किया, मतलब इकट्ठा किया था राजा ने। Let's postpone consideration of finer point like guilt. The nation wants a hanging. फिर कहता है कि हमारे राष्ट्र को एक हैंगिंग की, हैंगिंग मतलब एक फांसी किसी को देने की ज़रूरत है, चलो हम इसको पोस्टपोन करते हैं, सोचेंगे कि देनी किसको, एक जने को देनी तो पड़ेगी, ये देश की ज़रूरत है हमारे राष्ट्र की। Hanged must be someone and that immediately, तुरंत किसी को ना किसी को फांसी देनी पड़ेगी। The noose was set up somewhat high. Noose, noose किसको कह रहे हैं? जो फांसी का फंदा है, जो गांठ है फांसी की, वो कुछ ज़्यादा ही ऊंची लगा दी गई। Each man was measured by and by, और हर, हर आदमी को मेज़र किया गया, मापा गया कि क्या किसी की हाइट इतनी है जो फांसी के फंदे तक पहुंचे। और उनकी सोच क्या थी, फंदा तो ऊंचा बन गया, अब मूर्खों का फंदा था ऊंचा बन गया वो। अब मूर्ख क्या कहते हैं कि जो इसमें फिट बैठेगा उसी को ही सजा देंगे। But only one man was so tall, सिर्फ एक ही आदमी इतना लंबा था। ही फिटेड, वो फिट हुआ। Only man that was all, सिर्फ एक ही, one man that was all, वो एक ही आदमी वहाँ का सारा कुछ था। एक ही आदमी था जो पूरा मुखिया था सभी का, और एक ही आदमी सबसे लंबा था जो उसमें फिट बैठा। सबसे मुखिया था, करता धरता था, मतलब कौन था वो? वो था किंग। राजा खुद ही फिट बैठ गया उस फंदे में। His majesty was therefore hanged by royal decree. फिर वो क्या है कि उस कानून का भी पक्का था अपने, और वो क्या कहता है कि मतलब रॉयल डिक्री मतलब अपने शाही कानून के लिए, शाही नियमों के लिए कि मैं अपने आप को भी फांसी चढ़ा लूँगा। वो खुद, thank goodness we found someone. और वो कहते हैं कि भगवान बहुत अच्छी बात है कि हमें कोई ना कोई मिला। सेड द मिनिस्टर्स, मंत्री बोले, for if instead he had not the unruly town, मतलब फिर अपना टाउन अनरूली तो रहना नहीं चाहिए, रूल तो कोई ना कोई करना चाहिए, शासक तो चाहिए हमें। Might well have turn against the crown, कि लेकिन हमें ऐसा नहीं चाहिए कि जो हमारे अगेंस्ट ही हो जाए, खिलाफ ही हो जाए। Long live the king, the minister said, मंत्री कहते हैं कि लंबी ज़िंदगी जियो राजा। Long live the king, the king is dead. और ऐसे कहते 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 राजा मर चुका है, राजा ने फांसी ले ली है। They pondered the dilemma then being practical minded man, और फिर वो क्या करते हैं कि यही सोचते हैं कोई बढ़िया प्रैक्टिकल माइंड का आदमी होना चाहिए। Sent out the heralds to proclaim in his former majesty's name, और वो प्रोक्लेम कर देते, घोषणा कर देते कि राजा को सज़ा मिल चुकी है और अब कोई नया राजा उनको ढूंढना होगा। They next to pass the city gate है, वो पास मतलब सिटी गेट को पास करने वाले वही अगले आदमी थे। Will choose the ruler of our state, मतलब जो उस सिटी गेट को, आर्क को जो पास करेगा, निकल जाएगा उसमें से, अब वही हमारे स्टेट का राजा होएगा। As Is our custom this will be enforced with due ceremony मतलब उसको क्या है, धक्के से ही हम राजा बना देंगे जो निकल सकता है उसके अंदर से। A man passed by the city gate and idiot the guards cried wait मतलब एक आदमी वहाँ से पास हो जाता है सिटी गेट से। और फिर क्या होता है, एक मूर्ख टाइप का इंसान होता है, गार्ड चिल्लाते हैं कि रुको, आपने नहीं जाना। Who is to be the king decide सोचो कि राजा कौन बनेगा। A melon a the idiot replied और इडियट जो मूर्ख आदमी वहाँ से निकल चुका है, अब वो क्या कहता है, एक मेलन को, एक खरबूजे को किंग बना दो आप। मूर्ख है, मूर्खों के दिमाग में कुछ भी आ सकता है, खरबूजा आ गया। This was his standard answer to मतलब पूरी प्रजा ही मूर्खों की थी वो। तो आंसर को उसको क्या है, बहुत स्टैंडर्ड माना गया, सर्वश्रेष्ठ माना गया ऑल क्वेश्चन सभी क्वेश्चन पर। ही लाइक्ड मेलन्स क्यों? क्योंकि वो मेलन्स को, खरबूजे को पसंद करता था। You are now our king कि आप क्या हो, हमारे राजा हो। The minister said मंत्री कहते हैं। क्राउनिंग ए मेलन एक मेलन को, खरबूजे को राजा बना देते हैं मतलब उसका क्राउनिंग मतलब उसको राजगद्दी दे देते हैं। Then they led the melon to the throne throne क्या होता है? थ्रोन होता है राजगद्दी या सिंहासन। फिर वो मेलन को, खरबूजे को सिंहासन तक लेके आते हैं and reverently set it down और सिंहासन पर उसको रख देते हैं। और फिर यहाँ की जो पूरी जनता है, जहाँ की पूरी जनता है, जितने भी लोग हैं, सारे क्या है वो बहुत खुश हो जाते हैं। बहुत खुश क्यों हो जाते हैं कि चलो हमारे काम में दखलंदाजी करने वाला, हमें परेशान करने वाला राजा नहीं है। तो स्टूडेंट्स, लेसन हुआ कंप्लीट और ये एक इमेजिनेशन वाली काल्पनिक और एक इंटरटेनमेंट करवाने वाली पोइम थी। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट लेसन के साथ, तब तक गुड बाय। और वीडियोस को सभी को पूरे देखा करें और अपनी स्टडी यहीं से ऑनलाइन क्लासेस से अच्छी तरह से सुनिश्चित करें। और जो भी आपके व्यूज़ हो, जो भी आपके थॉट्स हो या जो भी आपको कोई प्रॉब्लम्स हो तो अपने कमेंट बॉक्स में शेयर ज़रूर किया करें।